असलाम अलेकूम, हेलो और वेलकम, दिस इस सेद नजश राजी एंड यू आर वाचिंग मैं चैनल, टीचिंग विंग, आज हम डिसकस करने वाले हैं, इंट्रा ओक्यूलर फ्लूड, इंट्रा ओक्यूलर फ्लूड और प्रेशर को हम डिसकस करने से पहले, हम थोड़ी सी आई की इनाटमी डिसकस कर लेते हैं, ठीक है, आई की इनाटमी में अगर यह हमारे पास ट्रांस्वास सेक्शन है, आई का, और इसमें हमारे पास सबसे इंटीर, अगर हम देखें, तो जो सबसे उपरवाद लेयर होती है, उसके दो पार्ट होते हैं, यह जो पुस्टिरियर ले अब रेटिना के जो most anterior portion होता है जो यह वाला जो रेटिना को होगा इसे हम aura serata कहते है ठीक है aura serata से उपर अगर हम uvl layer को यह जो uvl layer है second layer है इसको अगर हम divided करें तो aura serata से जो उपर posterior posterior होगी उसे हम kuraid कहते है ठीक है इससे आगे हमारे पास यहां तक जो ट्राइंगुलर शेप आपके पास बनती है इसे हम सिलिरी बोडी कहते हैं ठीक है सिलिरी बोडी और इससे आगे हमारे पास इसी की कांटिनुशन जो सेकंड लियर होती है इसे हम आईरिस केहते हैं अब आईरिस जहां से deficient है यानी कीkov यह गोल होती है ठीके से इसला तो आईरिस जहां से deficient है BECH में वहक में जो हमारे पास hole बनता है इसे हम pupil केहते हैं अब हमारे अगर हम intra-aucular flutes देखें तो यह हमारे पास lens है और यह हमारा पास सिलिरी प्रासिस के थू हमारा पास ये सिस्पेंसरी लगामेंट्स हैं जो के lens को हूल्द करके रखते हैं, ठीक है और अब हमारे पास ये जो lens है ये हमारे पास आइ को दो fluid में डिवाइट करता है एक हमारे पास質 olduğी fluid होगा lens है है कि ये दोनों fluid intraocular pressure को maintain रखते हैं intraocular pressure हमारे पास normally जो हमारे पास 10 to 21 mm of mg होता है लेकिन हमारे पास average हम 15 लेते हैं अगर intraocular pressure इन से ज्यादा हो जाए तो हमारे पास disease कास करता है जिसे हम glaucoma कहते हैं ये intraocular pressure ये दोनों fluid maintain करते हैं ये जो हमारे पास जो vitreous fluid है या vitreous humor है ये हमारे पास free नहीं होता जबके equus humor जो हमारे पास होता है वो free होता है ठीक है अब vitreous humor एक ही बार produce होता है during the development और ये फिर इसके बाद इससे यानि कि डाइफ्यून हो सकती है यानि कि gaseous exchange यहां से और थोड़े बहुत यहां से exchange होती है लेकिन बागी ये हमारे पास stable होता है जबके equus humor हमारे पास stable नहीं होता है equus humor हमारे पास completely produced भी होता है continuously और हमारे पास drain भी होता है ठीक है अब ये हमारे आरीस के इन्टेर होसे हम इंटीर चेमबर के तेंड यह Delaj přाज़ करते हैं जुरिंग mendpak अर्ली जो प्राइमिटिव लाइव होती है वह जहां si हमारे जो हमारे से मेंब्रेन होती है repub repub premiere वो और कफिछे लेकिन बाद माई یہ degenerate हो जाती है और हमारे पास communication रह जाती है between the interior and posterior chambers जन में से हमारे पास aqueous humor flow करता है ठीक है aqueous humor अब हम ये देखते हैं कि aqueous humor produce कैसे होता है aqueous humor की हम देखेंगे production देखेंगे circulation देखेंगे और drainage drainage of aqueous humor is most important because it is related to the glucoma यानि कि जब हमारे पास drainage block हो जाती है तो हमारे पास intraocular pressure ज्यादा हो जाता है जिसमें glucoma होता है और बाद में इस पर अलग से glucoma पर जो वीडियो होगी उसमें सारा हो जाएगा इन्शाल्ला तो अब हम आते हैं कि aqueous humor produce कैसे होता है ठीक है next diagram जो है तो नेक्स डेलिग्राम जो है इसमें हमारे पास यह आपको ciliary body दिखाई हुए ठीक है उसका वह वाला portion यह हमारे पास आगे से iris है और ciliary body में जो हमारे पास two parts हैं देखो ciliary body का जो posteriori part है ना यह हमारे पास plane है जिसे हम कहते हैं parts plane ठीक है यह वाला part यह और जो anteriori part है इसमें हमारे पास यह हमारे पास projections है ciliary body के यह तो iris है projections को हम ciliary process कहते हैं और इनकी वज़े से इसे हम पास plycata कहते हैं ठीक है यह वाला portion जो हमारे पास equus humor है वह हमारे पास हमने कहा के equus humor ciliary body से produce होता है generally और specifically अगर हम देखें तो ciliary body की epithelium से produce होता है ciliary body की epithelium two layers होती है ठीक है यहां हमारे पास इससे पहले हम as a whole ciliary body की थोड़ी सी histology कर लेते हैं ठीक है ciliary body की सबसे उपर वाली layer होती है यह हमारे पास यह muscular layer होती है ठीक है यहां three types के muscles होंगे number one हमारे पास longitudinal muscles number two हमारे पास meridional जिनको हम radial muscle कहते हैं जो के हमारे पास thickness इस तरह हमारे पास range होती है और third layer है हमारे पास circular muscle की circular muscle के सिर्फ आपको आपको यह section नजर आएगा क्योंकि circular muscle तो ऐसे है ना क्योंकि यह as a whole होता है ऐसे ciliary body तो अब जो next layer है हमारे पास यह हमारे पास stroma की layer है ठीक है और stroma में concentration of blood vessels बहुत जादा होती है और stroma से just inner हम inner की तरफ आ रहे हैं inner हमारे पास epithelium है epithelium की हमारे पास two layers है जो हमारे पास यह वाली layer होगी columnar epithelium अगर हम मैं सिर्फ थोड़े से section में बना रहा हूँ columnar epithelium first जो layer है हमारे पास pigmented होती है इसमें melanin granules होते हैं और melanin production में help करती है जो second layer में बना रहा हूँ वो हमारे पास non pigmented है और जो हमारे पास aqueous humor की production है वो specifically non pigmented से होती है अब हम जल्दी से आपका time waste के वगर यह देखते हैं कि produce कैसे होता है production कैसे होती है तो production totally aqueous humor की production active transport के तुरू होती है active transport सबसे पहले हमारे पास secretions होगी active secretions of sodium iron ठीक है sodium iron उसके बाद हमारे पास यह हमारे पास positive iron है तो यह हमारे पास negative को attract करेगा अपनी तरफ negative ions में हमारे पास hclo3 iron and chloride iron ठीक है अब हमारे पास यह तीन आइन हो गए है जब भी ions करते हैं तो वह हमारे पास osmotic pressure को increase कर देते हैं यहां का osmotic pressure一起 lens हो गया है as computed a blood vessels है हमारे पास यह आइन हमारे पास osmotic pressure को increase कर देंगे hierosmotic pressure as compared to the hair blood vessels ठीक है now osmotic pressure increase हो गया है तो हमें पता है के जहां स् recount हहां Water का flow उसी तरफ होता है ठीक है अब यह water को खेंचेंगे यहां water कैसे आएगा ? यहां इस तरह epithelium अगर cells हैं तो water intracellular between the epithelial cells मुह करेगा और water के साथ solution भी wash out होगा तो water के साथ जहां से blood vessel से हमारे पास nutrients भी इस chamber में आ जाएंगे अब जानते हैं कि यह chamber posterior chamber है ठीक है अब हमारे पास यहां water भी आ गया है water के साथ अब nutrients का अगर हम देखें तो nutrients nutrients कौन कौन से आते हैं यह चीज़ important है सबसे पहले हमारे पास glucose आता है ठीक है यह चीज़ आ जखें amino acids and सबसे important हमारे पास vitamin C vitamin C ascorbic acid जो के हमारे पास anti-oxidant होता है ascorbic acid यह तीन चीज़ें यह सारा हमारा किस chamber में आ गए हमारे पास posterior chamber में ठीक है यह हमारे पास कौन सा chamber था अगर मैं दूसरी तरफ आपको एक में दिखा दूँ तो यह हमारे पास यह वाला chamber है तो पुपल से होकर हमारे पास यह anterior chamber में आ जाएका anterior chamber से है हमारे पास idio-carneal angles आप जानते हैं कि यह हमारे पास iris है और यह हमारे पास cornea है तो यहां जो angle बनता है इसे हम i corporation angle कहते हैं तो दोनों तरफ से यह i रिड़το cor люб की तरफ नहोंगे लेगा अरीटियो कार्णियलेंग से आगे जो हमicular 先 होती है तौक है ठीक हमाना थार्ड पॉइंट है तो ड्रेनिज को अगे हम देखें तो मॉस्ट इमपोर्टन ज्रेनिज के लिए आपको किनल समझनी पड़ेगी और हमारे बिकलर मेश वर्क समझने पड़ेगे तो तो किनल है यह हमारे पास एक्चुली अरीडियो कार्णियल एंगल है ठीक है यह हमारे पास आइरस का कुछ पार्ट है और इसमें हमारे पास सिलीरी बोडी का भी कुछ पार्ट आता होता है और स्क्लीरा का थोड़ असा पार्ट आता है और आइरस का चुक्के यह हमारे पास आइरस है यह हमारे पास कार्णिया है तो इसलिए हम इसे अरिडियो कार्णियल एंगल कहते हैं ठीक है यहां से फ्लूड यह हमारे पास एकोस हुमर है यहां से हमारे पास अच्छा इसके अंदर जो हमारे पास जो कार्णियो स्क्लीरल जंक्शन होता है ना यहां हमारे पास इस जंक्श तरह होती है ठीके और यह अगर हम देखें तो यह ऐसे ऐसे सर्कुलर होगी ठीक है यह अगर पास उसका सेक्ष्ट बताया हुई श्लैम्स किनाल से पहले हमारे पस कुछ हमारे पास specific specialized connective tissues थीज़ें इस थोड़े loose हैं इस तरह loose हैं कि यह हमारे पास पर्मेबिलिटी को इलाओ करते हैं पर्मेबिलिटी यानि के यहां से यह इतना पर्मेबल है कि इससे फ्लूड ऐसे ऐसे श्लैम्स किनाल की तरफ आ सकता है ठीक है हमारे पास ट्रेबिकलर मेश वर्क से होते हुए यह हमारे पास क्या है ट्रेबिकलर मेश वर्क से पास होके हमारे पास फ्लूड आगे हमारे पास श्लैम्स किनाल में आगे है ठीक है श्लैम्स किनाल श्लैम्स किनाल से आगे हमारे पास फ्लूड जाता है यहां हमारे पास एक् बीन के बात हमारे पास flair jayगा एपधम कि बात हमारे पास Coffee दाएगा en Contact performs a इंटर्ब्रow i 것은 फिलूट आगया है तो इस तरह हमारे पास आप्रेह संथ कंप्लीट वगई है ठीक है अब मैं आपको एड़ दा इंड अचा यह श्लैम्स किनाल का लंग जूडनल सेक्षन आप समझ लें यह देखें ट्रेबिकलर मेश वर्क इस तरह होता है यह तो मैंने एक सेक्षन वह बताया होता है सेक्षन अगर आप इसको देखें तो यह एजे सर्कूलर होता है ठी है और उसके उपर मैश वर्क इस तरह होता है तो यह मैश वर्क हमारे पास काफी पर्मियबल कुनेक्टी टिशू को हता है तो इससे हमारे पास यहां से मतलब एजीली हमारे पास जो एक्वस हुमर होता है वो पांस हो जाता है अब लास्ट में मैं एक्वस हुमर का आप लो हमारे पास डूसरा फस्ट यह है कि एक्वस हिमर हमारे पास के हुप्ति ग्रेतर है लेकन वा रहा हमारे पास कुछ ब्रांचेस देती है यहां इन पार्ट को सुप्लाइ करती है वेस्किलर में इन पार्ट सुप्लाइ करती है लेका आगे वाले जो पार्ट होती है वो do to कुछ पर पास Simply रह जाते हैं जिन में हमरे पास Vermont काया कम्प्लीट्ली होता है हमरे पूर्स ऑइर्स होता है तो यह जो में पास aqv हुमर है यह हमारे पास air viscular structure को nutrition provide करने के लिए बहुत जबलास source है ठीक है इस वज़ा से यह हमारे पास drainage होती है ताके इन जो air viscular structures हैं इनको nutrition provide हो ठीक है thank you so much for watching this video next video में हम continues करेंगे blue coma के बारे में